अगर आपकी स्किन का ग्लो खो गया है, बढ़ती उम्र के साथ आपकी स्किन पर दाग धब्बे नजर आने लगे हैं, आपकी स्किन पर बिल्कुल शाइन नहीं है, बिल्कुल भी चमक नहीं है, आपका चेहरा बहुत डल हो चुका है और आप नहीं चाहते कि आप पार्लर जाएं, पैसे खर्च करें, समय की बर्बादी करें, तो ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए है। क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा फेशियल शेयर कर रही हूँ जिसे आप घर में बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। कुछ भी मार्केट से नहीं खरीदना है, बहुत ही इजीली ये फेशियल आप कर लेंगे और ऐसा निखार आएगा, ऐसा ग्लो आएगा कि पार्लर के 20 फेशियल भी इसके आगे फेल हो जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये फेशियल। तो इसके लिए जो मेन इंग्रेडिएंट है ना वो है मिल्क, जो कि हर किचन में मिल ही जाएगा। तो चलिए फिर देर किस बात की, अपनी स्किन को ग्लोइंग बनाते हैं और दाग धब्बों से छुटकारा पाते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे channel easy life with Sangeeta को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरी अच्छी अच्छी videos की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप और हम ब्यूटीफुल बने रहें। इस फेशियल का जो फर्स्ट स्टेप है उसमें आपको लेना है मिल्क। आपको रॉ मिल्क का इस्तेमाल करना है। अगर रॉ मिल्क नहीं हो तो इसकी जगह आप गर्म दूध को पूरी तरीके से ठंडा करें, रूम टेम्परेचर पर जब वो आ जाए तब उसका इस्तेमाल करें, ठीक है।
तो यहाँ मैंने थोड़ा सा कच्चा दूध लिया है और आपको लेनी है एक कॉटन बॉल। कॉटन बॉल को दूध में डिप करना है और अपने फेस को बहुत ही अच्छे से आपको क्लीन करना है। कॉटन बॉल को दूध में डिप करने के बाद हल्का सा निचोड़ें और इस तरीके से अपने फेस को क्लीन करें। कच्चा दूध एक बहुत ही अच्छा क्लेंज़र होता है। इसके इस्तेमाल से फेस पर जमा धूल मिट्टी निकल जाती है, आपके पोर्स में जमा गंदगी निकल जाएगी, चेहरा बहुत ही साफ लगेगा और चेहरे पर आपको एक बहुत ही अच्छी चमक देखने को मिलेगी। इस तरह डेढ़ दो मिनट तक चेहरे को कच्चे दूध से साफ करें। अब जो सेकंड स्टेप है उसमें आपके पास ये जो दूध बचा है इसी में कुछ खास चीज़ें ऐड करनी है। अब मेरे पास बचा है थोड़ा सा ये कच्चा दूध, इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच गेहूं का आटा। दूध लगभग दो चम्मच के करीब है जिसमें आधा चम्मच गेहूं का आटा डाला है और इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच शहद। गेहूं का आटा जो होता है ना आपकी स्किन में एक बहुत ही अच्छा निखार लाता है, स्किन को ब्राइटन बनाता है, स्किन से black heads white heads remove करता है। शहद आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करता है, स्किन पर ग्लो लाता है।
अब यहाँ मैंने डेढ़ दो चम्मच दूध में दस पंद्रह केसर के धागे भिगो कर रख दिए थे और ये केसर वाला दूध इसमें डाल दिया है।
केसर आपकी रंगत को निखारता है, कील मुहासों को दूर करता है, आपकी स्किन पर एक बहुत अच्छा गुलाबी निखार लाता है और आपकी स्किन को बहुत ही ब्यूटीफुल बना देता है। तो सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से कर लेना है मिक्स। और ये देखिए ये इस तरीके का Face Pack हो चुका है तैयार। अगर आपको लगता है ये थोड़ा पतला हो गया है तो थोड़ा सा गेहूं का आटा और इसमें डाल सकते हैं। और बस अब आपको इसे अपने फेस पर लगाना है। इस Face Pack को लगाने से आपको अनइवन स्किन टोन से छुटकारा मिलेगा, कील मुहासे तो दूर होंगे ही, साथ ही आपकी स्किन पर जो फाइन लाइंस हैं, जो झुर्रियाँ आने लगी हैं वो भी दूर हो जाएंगी, पिगमेंटेशन की प्रॉब्लम दूर होगी, दाग धब्बे रिमूव होंगे। तो ये देखिए Face Pack को बहुत अच्छे से लगा लिया है। अब आपको हल्के हाथों से मसाज करनी है।
इस तरीके से जब आप मसाज करेंगे तो आपकी स्किन पर बहुत ही अच्छी चमक आएगी, क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा और आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा ब्राइट लगने लगेगी। आपकी स्किन पर पोर्स में जमा गंदगी निकलेगी, आपके पोर्स जो है वो मिनिमाइज़ होंगे और आपकी स्किन से फाइन लाइंस और झुर्रियाँ भी दूर होने लगेंगी। साथ ही आपकी स्किन में एक बहुत ही अच्छी कसावट आएगी। तो यहाँ पर आपको बहुत ही अच्छे से आठ से दस मिनट तक हल्के हाथों से करनी है मसाज। अब देखिए, जिन्हें गेहूं का आटा सूट नहीं करता वो गेहूं के आटे की जगह इसमें बेसन का या मसूर दाल के पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और जिन्हें शहद सूट नहीं करता तो वो शहद की जगह थोड़ा सा ग्लिसरीन और एक विटामिन ई का कैप्सूल इसमें डाल सकते हैं। मसाज करने के बाद 10 मिनट के लिए इसे आप ऐसे ही फेस पर छोड़ेंगे और उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से धोकर इसे क्लीन कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, मैंने अपने फेस को धोकर कर लिया है साफ़ और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी चमक देखने को मिल रही है, एकदम ग्लास स्किन हो चुकी है। एक बार ये फेशियल करने से ही मुझे बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है। सच मानिए मुझे ये milk facial बहुत ही पसंद आया है। अब आपको इसके बाद क्या करना होगा, आपको लेना होगा थोड़ा सा एलोवेरा जेल और इसे अपने फेस पर लगाकर आप हल्के हाथों से तीन से चार मिनट तक मसाज करेंगे। अगर आपकी स्किन सर्दियों में बहुत ही ज़्यादा ड्राई रफ हो जाती है तो आप एलोवेरा के साथ यहाँ पर आलमंड ऑयल या ऑलिव ऑयल मिक्स कर लीजिए थोड़ा सा और फिर आप लगभग चार से पाँच मिनट तक मसाज कीजिए। अगर आपके पास आलमंड ऑयल या ऑलिव ऑयल ना हो तो आप एक विटामिन ई का कैप्सूल इसमें डाल सकते हैं और फिर मसाज कर सकते हैं। तो आप भी मेरे बताए अनुसार ये फेशियल ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आपको मिलने वाले हैं।
फिर मिलेंगे अगली वीडियो में नई रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।